नमस्कर वन्हु बांधवी होकोल, वेलकम टू एकुही बाट, मौय आजी एकुही बाट आपना लोकोर करने आको इंपोर्टन्ट MCQ लोई आहिसू, एखीने MCQ आमार आही बोलोगा होकोल लूबूर अखम गोविमेंटर और जीखने एक्जाम्स आसे, हे एक्जामोर बाबे ह करेंड़ लोगा होगो, विद्धी कडित्ने में वीडियो भनाया है, मौय आख सुन वीडियो तू आज स्दूर्ट करू, जान मुझिकल इंस्टूमें आक मुझिकल इंस्टूमें गोगा गोषे भी म।ूम अग्स दमेंले ककि दोलोगां, मूझिकल इनिस्टूमें गोषे A.S.A. Missing, B.S.A. Dimasa, C.S.A. Boro, D.S.A. Hunwaal Kausari यार अमार आंसर तू होई जपो सीटू करें से जा मुजिकल इंस्रूमेंट तू Boro Community रहो सो सीटू ती यार्टे टीक दीबो लेगी बो यार्टे मार नोट अटा दीडी सू It is a kind of violin used by the boros and have four strings and traditionally played by a small bow made of bamboo strip यार्टे होन पिक्चर दीडी सू पिक्चर होन देखिले गॉम पा देखाद वाया लिनों इसना होई बोड़ो हो को ले यूस कोरें और सारी डल यार्टे किठा के सारी डल यार्टे स्ट्रिंग ठाके बुली कोष्टे and traditionally played by a small bow made of bamboo strip यार्टे डीडी बोज़ाई पिलाए मने मुज़खिनी मने टाप्रा उलाए the bow string is made of a small bunch of hairs of a horse tail horse or tail और मने hairs पा एबाव तो बन्वा होई the scissor lock is the best known for making seda so scissor गोश प्रा ए सेर्जा musical instrument तो बन्वा होई पुली कोषई so seda musical instrument तो बड़ो हो कोलर होई next which of the following ahom king added the royal officer borfukon to the administration system of the ahom kingdom ahom kingdom or ahom or administrative system on kunjan ahom ruler ay kunjan ahom roja ay borfukon title to add korisil बुली कोई से ए से प्रताव हिंगा बी से लक्षमी हिंगा सी से रुत्र हिंगा दी से नन अफ देस borfukon title to add korisil ay आमार ए तो करेक होई सब प्रताव हिंगा सुसेंग फा ऐस प्रताव हिंगा वस दे 17th and one of the most prominent kings of the ahom kingdom ahom नम तो प्रताव हिंगा वोई लोई लोई से ले नम तो and one of the most prominent king हूई important king हूई ahom kingdom से ले आमार वार्फukon title to my तो, he is also called the Burha Raja, तेहो का मी Burha Raja हिसाप पे जानू, Pratav हिंग। His expansion to the West is underlined by the two new officers that he created, that of Borborva and the Borfogon. So, तेह दोता ऐग दोता अच्छी ले आधो में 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 आधो रहो कॉण। रोजा जनासिल आहों रोजा प्रोटाव हिंग हो अर्टेव गामी बुरा रोजा हिसाप पे उजानू नेक्स है जातिंगा फ़मास व मास्वीसाइड ऑ माइगरिटरी बार्टाव साथ इसलिट्रिक अधनू इमाहसाओ पुरे जाटिंगा खुटिंगा खुटिंगा श्माल ट्राइब वेरेज असम्स only hill station is known for the mysterious suicide of birds during certain weeks of the year अधा हम वाध भाझ भाझ भी पला खुटिंगा भी पला घुला खुटिंगा भी अध्यटिंगा ds नाराएनी coach coins भी आमी नाराएनी बुली जानू छो आमाँ d2 करेक्षपोई याथ्टे माठ अलोट नेटा डी दी डी शुआ रू Coach Coin is or Coins of Coach Janice, originally called Narayani Mudra, मी Narayani Mudra बुली बले हो करेक्ट करें पर वा Narayani बुली बले हो अमार correct हो अदू. इस फर्स इंट्रद्दूस बाई दा Coach King Narayan, कुने उला इसले, Narayan नारा नारा ने उला इसले, बोट Gold and Silver Coins were impressed, Gold and Silver निनुका नो Coins बलाग बना इसले, Coach Coins were round in shape, Coach Coins बलाग और shape to की हो, Coach Coins are shape to round होई. District of Assam is famous for ivory curving, ivory curving होग करने कुन-कुन district famous होग इसे, A.S.A. Borpeta, B.S.A. Nolvary, C.S.A. Baksa, D.S.A. Dorong. Ivory curving होग थे, अमार elephant जून तो वाइट कलर डाक्तू थाके, तार परा होग पावडरी सब्स्टेंस होग, तार परा बनुआ होग बुली कोई, ivory curving होग थे अमार पराइट कॉल थे पराइट कलर होग थे तो वाइट कलर होग राक्तू थे दुनिया होग, हेट हो अमार असल ते पुआ जाए, बाइट कर वाइट कॉर बेसिकली आमार बवर्पेटा डिस्रिक्टन. बरपटा इस इमास पर इवरी कर्विंग वोक्स इन असम्, अधूर्स लाग ओन्मेंट्स, इमेज़ अव गॉड़ गॉड़ेस अनिमल्स, कॉम् आर मेट बाइ स्किल्फुल अव अव गॉड़ेस अव बरपटा सिंस दा ताइम आव संकरदेबा सो हे आवरी परात योलो की बनाए, ओनाए, टोई बनाए, गॉड़ेस अव को बनाए, कॉम बनाए, अनिमल बनाए आरो बरपटात अमार ए दोर नो स्किल्फुल अटिसें सासे जुने ए आवरी कर्विंग तो कोरे सो हमार ए तो करेक्ट होगोल नेक्स एसे, WWF stand for WWF मने की A. एसे, Worldwide Fund, B. एसे, Worldwide Fund for Nature C. एसे, Vido Welfare for Future D. एसे, ननाए, इसे, एर आवसर तो मार बीटु करेक्ट हो, Worldwide Fund for Nature ए ए रवा नोट तो दिएसो, The Worldwide Fund for Nature is a Swiss-based international non-governmental organization founded in 1961 कि ए फांड कोरे से, 1961 ए फांड कोरे से, Swiss-based non-governmental organization है की ओर करने काम कोरे Wilderness, Preservation and Reduction of Human Impact on the Environment It was formally named, World Wildlife Fund which remains its official name in Canada and United States सो अकर आैंमी अजी में स्ट टारा वाइलाये कर निचानी सेंपा हुआ स आल मैंने रोल्ड३ाया बूलेऊं इता हुए को द्वर्लाइट से पतते सिन डिएकल वाइलायीन और ने जा मा भी तू करेक्ट होई गोल next is what is the full form of VPN VPN और full form की तू बहुत exam मोर आहा देखा गोई से A is a virtual protocol networking B is a virtual private network C is a virtual protocol network D is a visual private network VPN मने होई से virtual private network so मा भी तू करेक्ट होई गोल VPN stand for virtual private network it refers to a safe and encrypted network that allows you to use internet resources in a remote manner using VPN you can create a safe connection over a less secure network that is internet so VPN तू होई गोई से अमार virtual private network next is it a first state which was curve out of Assam as full-fledged state is अखो मुपर कुन कावई होई as a full-fledged state हसाँ पे एस्टाबिश होई सिल first खोई a Nagaland, b Meghalaya, c Manipur, d Sikkim यार अंसर तू a होई सब नागालें दे फस्टाब आ कर्वाउट कुरी कोई full-fledged state होई सिल Nagaland was the first state to be curved out of Assam in 1963 यह तू देट तू किते बाह नागालें ने अखोमोर प्रा कितिया मने separate होई गोई सिल यह तू होई सब आ मेखाले, ताव सो मेखाला गोई सिल 1972 वस फॉलोड बाई the creation of Mizoram as a union territory in 1972 मेखालें मोई सिल आव ताव सो लेटर अन becoming a state in 1986 मेखाल गोई सिल सो यह तू काढ़नों देट्स भीला को आमार एग्जामोट आ हैं अखोमोर पा किते आ कर्वाट कोई यह तू यह ते फर्स खान मेंशन करबो कोई से एटू होई सब आमार नागा लें Next ताव से in which year Tocklai T. Research Institute was established, Tocklai T. Research Institute to किते आ स्टाबलिश हो इसल यह ते हुदिसे A.S.A. 1922, B.S.A. 1911, C.A. 1933, D.S.A. None of the ever Tocklai Research Center to आमार इस्टाबलिश हो इसल 1911 और बहुत पुरो ना हुए टी रिसर्स हो खेट रोट मनोट टा डिदी सु याते TOKLAI is the oldest and the largest tea research institute in the world's oldest हुए और largest हुए it was founded in 1911. It was established in the year 1911 with the aim to conduct scientific tea research for enhancing the productivity and quality of tea. While tea check को रिबो करने productivity and hence को रिबो करने ए रिसर्स center तु बन्वा हो सिले. Research on all aspect of tea cultivation is carried out at TOKLAI Tea Research Institute Jorhat Assam and at North Bengal R&D Center Nakra Kata West Bengal. So yeah West Bengal रिदे रिसर्से तो mention कोरेशो और रिसर्से रोचमाट रिसर्से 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 नाम्तु तो TOKLAI Tea Research Institute established until 1911 और. Next question to us is Ali Aayaligang तो कुंतु कम्सीनीटिर ये फेस्टिवेल तो पते तेवो के A. से मिशिंग, B. से टिवा, C. से बोरो, D. से रभा. यहार अंसर तो अमर होजो मिशिंग, मिशिंग होकोले अली आए लिगांग फेस्टिवेल टु पते? मनो टता दी दी इसु याथे Ali Aailigang और Ali Aailigang is spring festival associated with agriculture celebrated by the missing or missing tribal people of Assam and other north Indian states so Ali Aailigang तु एटा agriculture related festival होई, अरु को ने celebrate कुरे missing community होई, अरु जिखी नी missing people north east India आसे बाँ India भी भी ना चागा रह से त्या वनो के ए spring festival तु celebrate कोड़े, ali means root, ali मने roots, bas seeds आई मने होसे fruit, लीगं मने होसे sow, this is why ceremonial showing of paddy starts on this day, so की कोरे, हे दिनाए मने जितिया धान रुआ start कोरे, हे दिनाए त्यावलो के तू celebrate कोरे, अली आई लीगं, अरु कुंतु कमें ते सेलिबरेट कोरे, बिशिंग कमें ते सेलिबरेट कोरे, कुंतु कमें ते सेलिबरेट कोरे सबस्नु माण सब्सेघ खानए शवों रिखे भर कैद तू सुहुं मुन जी जए आध को मने हो सिलिगा, त्या लीगं ठावज च्छे ना शवरग ना रायन Soongmung was the first Ahom king to adopt a Hindu name in addition to his Ahom name. The Hindu name is a Hindu name. The Hindu name he adopted was Swarga Narayan. He is also called the Dihingya Raoza because he made Bhakata on the Dihing River, his capital. So, we know the Dihingya Raoza because the Bhakata is a Dihing River, his capital. इस पितल बॉनाई सिले ते और हेकार ने आमिता उख डिहिंगे रोजा बुलिए उसानु अठाव कि हिंदू ताइटल लो इसल ताइटल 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 पाला डायनेस्टी तॉ एकापना कोईशन नहीं ही ठाका रेखा जाई पाला डायनेस्टी फॉर्स्ट र उस extending 758 अब होगो भीवेज केकंस कुछी उनल सिम्पान подготов रेशिं2 को रेशिए स्थिलकुक टाय ये आलारीटी आलारीश की बीए्टिमुट ने Gटे आलारीबा ये ने आलारीश कीजित הבמ जातन लुटाय आलाремाव के बीएमयों। इस न फालो गोर शेट अधो न इंपोर्टन प्यूंत होई oil refinery वोल्ल और कुंटु ओल्डेस ओपरेटिंग और रिफाइनेरी हुए भली कोई से एसे डिगबोई इंडिया बी एसे मतुरा इंदिया सी एसे पोर्ट अर्थर उसे डिया से बेटाउन उसे याथे गुट्टी वोल्डर मिलाए मने ओल्डेस कुंटु ओई ट्यो अपरेट और क्योना इसे त्यो में ऌिगबोई रिफाइनेर बाती बातीन होई जय दिपल्ड इंद्टी वगल्या से एलिगवां मने लोल्से कोरेशरीया से और मेल्ड आतीर रिथे ह Mensch म॥ोंटी त salvation क्योंटु परेटिंटु डिखलिए उर डिक परेटिंटू डिग बातीनेरी परने refineries in the world and termed as the Gangotri of the Indian hydrocarbon sector. So, what do you call Gangotri of the Indian hydrocarbon sector to Kuntu refineries in the world and termed as the Gangotri of the Indian hydrocarbon sector to Kuntu refineries in India? All these operating oil refineries to answer to DIGBOY. Next question was said, which place in Assam, the PADI Research Center is located? A.Titabor, B.Sonari, D.Happekhati, D.Markerita A.Titabor, B.Sonari, C.Happekhati, D.Markerita Here answer to A. PADI Research Center to Amara se Titabor, so A to correct hoi gol Rice has been playing a key role in all spheres of life in North East India. Yes, rice to Amara staple food hoi. The rice experimental station at Titabor came under the administrative control of Assam Agriculture University in 1969 as rice research station. Next, what was the dynasty of Mahiranga Danava? Mahiranga Danava dynasty to KIA SE YATEHURI SE A.S.A. Danava dynasty, B.S.A. Pala dynasty, C.S.A. Bhoma dynasty, D.S.A. Varman dynasty. This is the Mahiranga Danava dynasty. Mahiranga Danava dynasty roi. The Danava dynasty was first legendary line of rulers in Prague Jyoti Shah established by Mahiranga Danava. So first, I have legendary line of rulers, dynasty. First, the Homo dynasty is Danava dynasty. And the ruler is Mahiranga Danava. Next, Gamosa which received geographical indication GI tech to receive is a traditional scarf from which Indian state. The Gamosa is a symbol of the culture and identity of Assam. The Gamosa is a symbol of the culture and identity of Assam. is a hand woven, rectangular, cotton piece of cloth with red borders. And different designs and motifs is offered to elders and guests as a mark of respect and honor. So, what is the Romance? The Romancea is our cultural identity, our Assam's culture and identity. G.I. take laugh and it is your symbol of Karan. It is a rectangular cotton cloth… क्लोथ और पीस और रेट बोर्ड अठाए गिसमान डिजाइन ठाके और काग दिया हूँ अल्दर्स हो को लोग दिया हूँ, गेस्ट हो को लोग दिया हूँ, रस्पेक्ट आरो ओनर जनाए अन दिसेंबर 22 गमुजब अवसम् रसेव द जोग्राफिकल इंडिकेशन टेंग next question to us, we often hear the term CTC in the context of Assamtee what does CTC stand? वरा में आहूम तीर लोगा CTC तो हूँना पाइठा को CTC मैने की याटे होड़ी से CTC full form A से curl, tear, crush, B से check, trash, curl C से crush, tear, curl, D से check, tear, curl CTC full form तो होड़ी से crush, tear, curl याटे माई दिस होड़ू के नोट एटा crush, tear, curl, CTC मैने crush, tear, curl a method of processing black tea तो बने आमाः black tea हूई, वी बालेग हूई in which the leafs are passed through a series of cylindrical rollers with hundreds of sharp teeth that crush, tear and curl the tea into small hard pellets this tea is mostly consumed by adding milk and sugar so it पाइप बने दिस दिस होड़ी से काइब दिस होड़ी से क्रू़ी से दिस होड़ी से पाइब दिस होड़ी काइब this tea is mostly made in the plain areas of Assam and West Bengal in North India and in South India. So, पुआजाय और सीटी सीटी होगों से ख्राश्च टियर कर्ड. Next आसे, बीरुबाला राभा थाज बेन ओनार्ट विट पदमाश्री अवार्ट because of her campaign against social evil of Assam. कुंदु social evil of Karanay बीरुबाला राभा थानी या ahислें, हेत्री करने तियो पदमाश्री अलाव करू से रिटू कोय से ? A. बावरी करने D. छाइल मेर्जव करने C. ऐ आख लो डीउ यeार अंसर हो जब धी, बिरुबाल कैंड एक्टीफली काम कुरिया हिसल विच्छ इर विच उन्तिंगी करक्षी हो बिरुबाल एक्टीवेस फरमासाम् के शूज चाहि वहिधाब हॉए् उचओ हॉřिद ये रख कामकुरिया हिसल हैो relentlessly तयो काम कोरिया हिसिल आरो हेबाबे तयो पदमा शिव लाफ कोरिसिल she has saved a number of women from becoming victims of witch hunting so याथे होजब आमार witchcraft and witch hunting to correct next question to us ayamar Raimona National Park is located in which of the following district of us ayam Raimona National Park on कुणखन district or as ayamar ए दुबरी भी गोल पर सी कोक्राजर दी उडाल गोरी Raimona National Park on amas si कोक्राजर or as ayamar नोटेटा दीरी सु रामुना National Park is located in the गोसाइगाउ sub-division of कुणखर दी रसाब the state chief minister Himonato Biswaswarma declared it as the National Park on 9th June 2021 so Raimona कोक्राजर district रसे गोसाइगाउ subdivision पोरे आरो Himonato Biswaswarma amas si जिए में तयाँ National Park ऑटेखर दी रसे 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 2021 Raimona National Park boos अ बुस्ता वारी रसे गोलेल लेंगू जिए बुस्ता नेम्ट दी प्रह प्रवेलन प्रीज रसे गोलेल लेंगू टू जी है टू एटा अ अंदेमिक स्पीस रसे रसे कोर सारी रामोरा नचनल परकोटो वासे, which has been named the mascot, रबॉरोले नर रिट वत मैसकोट हुआ लें लेंगू तू इर आसेएन, ऐलिफंट, बंगल टाइगर, गोर्ड, टीटल, 4-5 species of hornbills, more than 150 species of butterflies, 190 species of birds, 380 variety of plants and orchids, तो रामोरा नचनल परकोटो पूआ चाये और को कराँ रजय दिर्तिक्टे दासे The illustration work of the Medieval SMS text Hasti Widen enemies was done by एख एखोण एक तूझन किताब होई ancient SMS text text Medieval asamore, Hasti Vidyarn춰 एखोण-एखोण famous book होई एखोण और illustration work kli hour unakotherapy या ति किन तो कुंज जरी रइटर विखी से एआ से हीट TJiam तो आमी भलके सब आ लाइबो A.S.S.S.U.R.I.A.K.E.G.A. B.S.E.D.L.B.R.N.D.S.A.I.C.S.S.S.U.K.U.M.A.R.B.K.A.I.T. A.R.D.S.A.R.A.S.R.A.S.W.A.T.I. जुदियामा राइटरों को था हो दिले हो राइटरों को था हो दिले हो राइटरों को से हो राइटरों को से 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 राइटरों क लिखा होई से, अस्टी विटर्णवा ऊसो चंटेंसेवरल पेंटिंटिंग्स और इलास्टिर्शेशन सके हे किताब खाना हे खिने उपडेक वेषिंट तु अपना है थी समारा आपकर अहमं और हाखवान बूर नव्स्न अटिवी नाम्हां हूं। पूरे Pyaर को पिंवीय कके लिचार और दूर द श्राइं को इस रूत रूतनि का नर द शरूतनि अथिख जया नुट्ड़ा को बॉल्सटें है। Mumai Tamuli was an able administrator and the commander-in-chief of the army in the Ahom Kingdom of Assam, India. So Mumai Tamuli was an able administrator and commander-in-chief of Ahom Army. He was the first Borbora, a new office created during the reign of the Ahom King Pratavhinga. Pratavhinga जेतो Borbora, Borfukon, उलाईसल तेवरे अटा पोईशन नन Mumai Tamuli इग दिसले, मुमाई Tamuli, Borbora बुली को. Next was his sons, Lassit Borfukon and Laluk Sola Borfukon played very significant roles in the history of Assam. We know our former history of Lassit Borfukon and Laluk Sola Borfukon and Laluk Sola Borfukon and the name of Assam. So these are the sons of Mumai Tamuli, Borbora, sons of Assam. Spinning and weaving on part of womenfolk was made compulsory in every Assamist home and it for this foresighted policy of Mumai Tamuli that weaving became universal among Assamist ladies, irrespective of caste, creed and social status. And this is why we have to say that the Ahum dynasty is undered. That is why weaving two womenfolk are compulsory. We cannot see it in the village or village or village or village or village or village or social status. So compulsory, it is irrespective of caste, creed, social status. This is why we have to practice the first SMS film Jawamoti was released in the air. Jawamoti is our first Ahumiyah cinema, because it was released in the air. A is in 1935, B is in 1937, C is in 1944, D is in 1945. Jawamoti is our first Ahumiyah cinema released in 1935. Now we have to note that Jawamoti is a 1935 Indian film widely considered to be the first SMS film ever made. So, first of all, Ahumiyah sobi hoi, this is Joyamoti. Based on Lakminas, Beshboruwa's play about the 17th century Ahum princess, Joyamoti Kauri, the film was produced and directed by the noted SMS poet, author and filmmaker Jyoti Prashad Agarwala and starred Ido Handik. This is our first SMS film movie, Quahoy, 1935 was released in 1935. And it was Joyamoti Kauri, and she was a princess princess, and this role was Ido Handik and Ido Handik, and Ido Handik was a girl. And this is a homoid, conservative woman in cinema, but she was a girl who was a girl who was a girl who was a girl. So the nameVES is read well. So given back your name is Joyamoti, and again this is started, leave the main女re's name haha tell me and let us know if any actress before you hear about her writing. Next is, the ancient Mahabha redha temple chưa other, no mere name known as a match. Ancient Mahabha redha temple. Yahubha redha temple is also now valid, no mere actual discipline. 1.Kitshpur , Haja. महावारब तेंपल तो फिर्म हीबोर टेंपल होई अर वासे आमार भी तेचपूरोग ता एंशेट महावारब तेंपल इस लोकेटेट एता हिल लोकेट अलोक अनुडर पार्ट आज ताव इनासाम इंडिया तेंपल इंडिया तेंपल नौर्च शिवा एंड बिल्बाई किं मने हीबोर तेंपल आमी देखा पाओ मने तो ते तेस पूराट तो डेडिकेटेट तो जिएटु शिवा तेमपल तो बनाइसलब ली कोई से महावरब तेंपल तो शिवा लिंगा अव दिस तेंपल इस से तो बी मेड अव लिविं स्टोन विच ग्रोस ओवर स्लोली Queshion to aase in Sanskrit inscriptions the name of Naranarayan is mentioned as Sanskrit inscription on Naranarayan और नम्तु की बुली mentioned aase A. Khatriya B. Purander C. Malladev di Kamateshwar a. Khatriya B. Purander C. Malladev d. Kamateshwar Sanskrit inscription on Naranarayan और नम्तु, Malladev बुली mentioned aase so C2 अमर यथे correct होई Zabo Naranayan was the last ruler of the undivided Kosh dynasty of the Kamatha kingdom he succeeded his father Vishwa Sinha नरा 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 न वस्ट विश्वा सिंगा, इस प्रिवियर्स नीम उस मल्लादेव, जिट्या थ्रोन ल्वान असिल टारागो तेव नम्तु मल्लादेव आसिल जूंतु संस्क्रिप्शन आतु मैंचन आसे विश्वा सिंग विश्वा सिंगा, विश्वा सिंग हैं नरा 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 नौक अर नरा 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 नाक आतु संस्क्रिप्शन आतु मैंचन आसे next question to us say who was the only SMS to take part in the historic Dundee March Dundee March इतो इंडियर आता freedom struggle और आता important movement हुई ता ते कुन जोन अखमे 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 मन्हें पार्टिसिपेट कोरिसिल तेयो नाम तु की या ते हुडिसे ASA चंद्रधर बोर्वा, BSA लीलाधर बोर्वा, CSA नभीन चंद्रवा बोर्डवा, DSA विश्नुराम मेधी या रहा आंसर तो आमार बीटू हो जावा लीलाधर बोर्वा तेयो अखमे अखमोर परा पार्टिसिपेट कोरिसिल गोई पेलाई दंदी मार्च याने मा नोटेता लीलाधर बोर्वा फ्रम असाम तुक पार्ट इन दंदी यत्रा अव गंधी इन 1930 जे तो 1930 प्राट पार्टिसिपेट कोरिसिल मा खोड़ू के दंदी मार्च या तो कोई इसु या ते The Salt March also known as the Salt Sattagraha, Dhandi March and the Dhandi Sattagraha was an act of non-violent civil disorbenance in colonial India led by Mahatma Gandhi, start kore sil Mahatma Gandhi are in a non-violent way, Dhandi March 2 start kore sila, ehto Salt Sattagraha Salt March buli ho koi, the 24 days March lasted from 12 March to 5 April 1930, aro kimaan dinor karene ho sila, 24 days ho karene March kore sila ho sila ho sila, 12 March apra ho sila 5 April 1930 he ho sila as a direction against campaign of tax resistance and non-violent protest against the British salt monopolis next question to us, Hotihadini was a queen of which dynasty, Hotihadini Kuntru dynasty queen asil wali ho sila A. Ahom, B. Koj, C. Sutia, D. Tripura, yare amare answer to ho is abo C. Sutia dynasty queen asil Hotihadini, ya tata note di disu Hotihadini was a legendary queen of the Sutia dynasty, the legendary queen asil Sutia dynasty, she was the daughter of king Dharmadhavajpal also known as Dhir Narayanthaya aur Bapakor naam asile, Dharmadhavajpal, now Sutia king asile in 1524, the Ahom took advantage of Nithyabal's weak leadership and when the Ahom took advantage of Nithyabal's weak leadership she is the governor of Sothia and the Ahom governor of Sothia and if she has given a to Hothiyadha cover the Ahom governor of Sothia, she had given a offer offer of Sothia Khuan Guhaoghain she preferred death to dishonor and sacrifice her life by jumping from the top of Chandrageeri hills near Sothia in 1524 she offered to accept NITHO and her life sacrificed for her life Every year in Assam, 21st April is celebrated as Hotihaadi ni divorce to honor the sacrifices made by the Sutiya Queen So 21st April to Amar Hotihaadi ni divorce हिसाप पे, आमी celebrate करो आरो एटो government holiday ठाके आरो Hotihaadi ni kore queen असल, Sutiya dynasty queen असल मायची आपनालो कोरलोको दियाटे MCQ डिसकास कोरिलू एकिनी MCQ आपनालो को आही बोलगा होको लिबूर अहम government और exam और बाबे help होबो आहा को रो video तु भाल लागिल, video तु भाल लागिल जोड़ी video तु लाइक कोरिबो आमार चैनल तु सब्स्क्राइब कोरिबो, शेर कोरिबा नापा होरिबो, आरो comment डाउन कोरिबो आरो जोड़ी फ़ादर की भाल बिसारे आपनालो के topic related आपनालो के kindly mention कोरिबो जाटे मार फ़ादर आरो तेनु का ढ़नाव वीडियो आपनालो को ले provide कोरिबो पारू थेंक यू